परिचय बाहर खड़े होकर वे देखते हैं कि उनके घर की खिड़कियां तथा दर्वाजे हिल रहे हैं मीना की मा उसे बताती है कि ये भूकंप है उस रात वे सभी पार्क में बैठते हैं अगले दिन सुबा उसकी पापा अकबार लाते हैं अकबार की मुख्य खबर शहर में भूकंप के बारे में थी बच्चों आओ आज हम प्राक्रतिक विपत्तियों के बारे में विस्तार से चर्चा करते हैं आओ सीखें प्राक्रतिक विपत्तियों को परिभाशित करना प्राक्रतिक विपत्तियों के प्रकारों की सूची बनाना प्राक्रतिक विपत्तियों के प्रभाव की व्याख्या करना प्राक्रतिक आपदा के दोरान बरतने वाली सावधानियों का सुझाव देना प्राक्रतिक विपत्ति अगले दिन बीना स्कूल जाती है कक्षा के अन्य विद्यार्थी घटना के बारे में जानने को उच्सुख है रश्मी नाम की एक विद्यार्थी माडम से पूछती है माडम, मैं ये जानना चाहती हूँ कि कल रात को क्या हुआ था? बच्चों, हमने कल एक भूकंप का अनुभव किया था यह एक प्राक्रतिक विपत्ती है ऐसी प्राक्रतिक घटनाएं जो किसी क्षेत्र पर घातक असर छोड़ देती हैं प्राक्रतिक विपत्तियां कहलाती है भूकंप किन्तु माडम, भूकंप क्यों आता है? रश्मी जब प्रित्वी के नीचे कोई अच्चानक परिवर्तन होता है तो उससे प्रित्वी की पपड़ी यानी क्रस्ट हिल जाती है जिसके कारण भूकंप आता है जब भूकंप आता है, तो जमीन कांपने लगती है जब कमपन तेज होता है तो जमीन के कुछ हिस्सों में दरारें आ जाती है भूकंप के प्रभाव मैम, क्या भूकंप के दौरान इमारतों की दिवारें भी गिर जाती है हाँ, यदि इमारतें कमजोर होती है तो इमारतों तथा घरों को भारी नुकसान होता है यहां तक की मर भी सकते हैं संपत्ति को भारी नुखसान पहुँचता है यहां तक की भारी भूखंब के दौरान बांधों में भी दरारे आजाती हैं तथा वे तूट जाते हैं बांधों के तूटने के परिणाम स्वरू बाढ़ा जाती है प्राकृतिक विपत्तियों के प्रकार माडम, क्या भूकम्प के समान और भी प्राकृतिक विपत्तियां है? हाँ रश्मी, प्राकृति में और भी कुछ विनाश वाली घटनाएं जैसे बार, सूखा तथा चक्रवात आधी होते हैं ये प्राकृतिक आपदाएं कहलाती हैं, बिजली गिरना, सुनामी तथा भूस खलन भी प्राकृतिक आपदाएं ही हैं माडम, हम इन सभी प्राकृतिक आपदाओं के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं बाढ़, अब मैं तुमको बाढ़ के बारे में बताती हूँ, क्या तुम्हें पता है कि भारी वर्षा के कारण बाढ़ आती है? जब अधिक तथा तेज वर्षा होती है, तो नदियों में आवशक्ता से अधिक पानी हो जाता है, तथा वह बाहर आ जाता है, जिससे आसपास का क्षेतर डूब जाता है. पानी घरों, दुकानों, सडकों, खेतों आदी में घुश जाता है तथा संपत्ति को नुकसान पहुचाता है बाढ़ जीवन तथा संपत्ति दोनों को ही नश्ट कर देती है लोग बेरोजगार हो जाते हैं तथा वो शहरों की तरफ प्रस्थान करने लगते हैं तथा वहाँ जाकर वे मजदूरी करने लगते हैं सूखा अब हम ये जानते हैं कि अधिक वर्षा होने पर बाढ़ आ जाती है अब जरा सोचिए तब क्या होता है जब बिलकुल भी वर्षा नहीं होती है हाँ इससे एक अन्यप्रकार की प्राक्रतिक आपदा होती है जो की सूखा कहलाता है इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सूखा तब पाया जाता है जब बहुत कम वर्षा हो या बिलकुल भी वर्षा नहो सूखे के दोरान नदियां, तालाब, कुएं तथा अन्यजल संसाधन सूख जाते हैं खेती के लिए बिलकुल भी पानी नहीं मिलता है यहां तक की पीने का पानी भी बहुत मुश्किल से मिलता है इसमें अनाज तथा पानी दोनों की ही कमी हो जाती है चक्रवात बच्चों, क्या तुम जानते हो कि चक्रवात क्या होता है? चक्रवात में चक्रिय हवाएं बहुत तेजी से चलती हैं बहुत अधिक वेग से चलने वाली तेज हवाएं, रास्ते में आने वाली सभी चीजों जिसे पेडों, घरों, बिजली के खंबों आदि को तहस नहस कर देती हैं चक्रवाद, विशेश तह समुद्र के किनारे वाले भाग में आते हैं आकाशिय बिजली बच्चों तुम जानते ही हो कि आकाशिय बिजली भी एक प्राकृतिक आपदा ही है बरसाद के मौसम में जब आकाश काले बादलों से घेरा होता है हम आकाश में बिजली कड़कते हुए देखते हैं बिजली इमारतों, पेडों या मैदान पर गिर सकती है जिस थान पर बिजली गिरती है उस थान की सभी वस्तुएं जल जाती है बिजली गिरने से कभी-कभी जीव जन्तुओं यहां तक की मनुश्यों की भी मृत्य हो जाती है आउखेलें सही विकल्प को उठा कर रिक्त स्थानों को भरें भूस खलन बच्चों स्क्रीन पर एक चित्र दिखाया गया है इसमें आप देख सकते हैं कि मिट्टी धलान से नीचे गिर रही है जब उचे पहाडों से घाटी में बड़ी मात्रा में मिट्टी तथा चट्टाने गिरती हैं तो भूस खलन कहलाता है भूस खलन होने पर पहाडी क्षेत्र के रास्ते बंद कर दिये जाते हैं कुछ लोग घायल हो जाते हैं तथा कुछ मर भी जाते हैं सुनामी बच्चों आपने सुनामी के बारे में अवश्य सुना होगा समुद्री लहरों की एक बहुत लंबी तथा उन्ची श्रिंखला सुनामी कहलाती है यह समुद्र के किनारे रहने वाले लोगों तथा उनकी समपत्य को बहुत भारी नुकसान पहुचाती है पानी के नीचे भूकंप, भूस खलन तथा ज्वाला मुखी के फटने के कारण उतपन होने वाली समुद्री लहरों की श्रिंखला सुनामी कहलाती है ये लहरें 30 मीटर उची तथा 200 किलो मीटर तक लंबी हो सकती हैं तथा 200 से 300 किलो मीटर पती घंटे की रफतार से चलती हैं बाद के प्रभाव तथा राहत बाढ, सूखा, तूफान, भूकंप, बिजली गिरना, भूस खलन तथा सुनामी ये सभी प्राक्रतिक विपत्तियां हैं इन्हें रोका नहीं जा सकता ये भारी नुकसान पहुँचाते हैं इसके परिणाम स्वरूप बहुत अधिक शती पहुँचती है ये याद रखना अतियावर्शक है कि जब ये प्राक्रतिक विपत्तियां आएं तो पहले लोगों को बचाना चाहिए तथा उसके बाद आने चीजों तथा सम्पत्तियों को बचाने की कोशिश करनी चाहिए जो की पुनह भी बनाई जा सकती है सरकार प्राकृतिक आपदा समिती बना कर भी प्राकृतिक विपत्तियों से प्रभावित लोगों की सहायता करती है ये समिती ऐसी घटनाओं के घायलों को सहायता प्रदान करती है देश के उत्तरदाई नागरिक होने के नाते हम जो भी कर सकते हैं वो करना चाहिए उसके द्वारा हमें सरकार की सहायता करनी चाहिए आओ खेलें कॉलम क का कॉलम ख से मिलान करें हमने क्या चर्चा की जब प्रित्वी के नीचे कोई अचानक परिवर्तन होता है तो उससे प्रित्वी की पपड़ी हिल जाती है जिसके कारण भू कम पाता है जब अधिक तथा तेज वर्षा होती है तो नदियों में आवशक्ता से अधिक पानी हो जाता है तथा वह बाहर आ जाता है जिससे आसपास का क्षेत्र डूब जाता है सूखा तप पाया जाता है जब बहुत कम वर्षा हो या बिल्कुल भी वर्षा न हो सूखे के बाद अनाज तथा पानी की कमी हो जाती है तेज चक्रिय हवाओं का बहुत अधिक वेग से चलना चक्रवात कहलाता है चक्रवात रास्ते में आने वाली सब ही चीजों को तहस नहस कर देता है चक्रवात विशेष्ट समुद्र के किनारे वाले भागों में आता है बिजली तब कड़कती है जब आकाश में काले बादल घिर आते हैं जब बिजली गिरती है तब साब कुछ जला देती है जब उचे पाहाडों से घाटी में पड़ी मात्रा में मिट्टी तथा चट्टाने गिरती हैं तो यह भूस खलन कहलाता है पानी के नीचे भूकंप, भूस खलन तथा ज्वाला मुखी के फटने के कारण उत्पन होने वाले समुद्री लहरों की श्रिंखला सुनामी कहलाती है